नमस्कार। दिमाग की गर्मी और मानसिक रोग, या फिर आज हम बात कर रहे हैं जो पित्त के कारण, मतलब गर्मी के कारण जो भी मानसिक रोग होते हैं, जिसको कि आयुर्वेद में पित्तज उन्माद कहा जाता है। पित्तज उन्माद मतलब उन्माद मतलब जिसको पागलपन। अब हमारे यहाँ एक चिल्लर आता है जो दो तीन साल का है और वो हर बात पे एक ही बात बोलता है, पादल उदय त्या, पादल उदय त्या, ठीक। तो उसी चीज़ को हम उन्माद बोल सकते हैं कि ऐसी बीमारी जिसमें बार बार आदमी पागलों जैसी हरकत करता है, नॉर्मल व्यक्ति नहीं, एकदम पागलों जैसा। और उसमें अगर पित्त का डोमिनेंस हो जाए, पागलपन तो है ही, बट पागलपन के अलग अलग टाइप है या उन्माद के अलग अलग टाइप है। और जब पित्त का डोमिनेंट हो जाएगा या दिमाग में गर्मी हो जाएगी तो क्या क्या लक्षण आयुर्वेद में बोले हैं और किस तरह की चिकित्सा बोली है, वो जानकारी इस वीडियो में। स्वागत है आप सभी का Mishraveda में, जहां हम बात करते हैं शुद्ध आयुर्वेद के बारे में। और आज का टॉपिक है दिमाग की गर्मी या पित्त बढ़ने के कारण जो भी मानसिक रोग होते हैं। तो पित्त के कारण जो भी मानसिक रोग होता है उसको कैसे पहचानेंगे? तो पहला लक्षण वाग्भट जी ने अपना जो अष्टांग हृदय है उसके उत्तर स्थान के छठे चैप्टर में बोला है, संतर्जन या फिर तर्जन, ऐसे करके शब्द बोला है, मतलब झिड़क देना। तो ऐसा व्यक्ति जो कि बार बार गुस्सैल रहता है और हर बात में लोगों को झिड़कता रहता है, हट फुट भक हट फुट, इस तरह की जो जिसकी आदत है, और वो भी बार बार करना। एक दो बार हम मस्ती में अपने दोस्तों को भी ऐसे बोलते हैं, हट पागल हो गया क्या, फुट हट टुट, ऐसे करके हम बोलते हैं। बट जो आदमी जिसको बार बार जो भी कोई चीज़ बोले, भाई खाना खाएगा तो हट, भाई यहाँ पे जाएगा क्या, फुट, ये करेगा क्या, हट, जो ऐसा करने लग गया है और बार बार रिपीटेड वो एक्शंस करने लग गया है, तो वो लक्षण बोला गया है पित्तज उन्माद में। सेकेंड लक्षण वाग्भट जी बोलते हैं क्रोधो, अर्थात ऐसा व्यक्ति जो हर बात पे गुस्सा होता है, हर बात पे चिढ़ता है। पानी पियेंगे क्या तो चिढ़ गया। सपोज वो हाथ ऐसे बांध के बैठा और किसी ने बोला भाई हाथ ऐसे बांध के नहीं बैठते, तो उस पर चिढ़ जाएगा, तेरे को क्या, तेरे बाप का है क्या, मैं तो ऐसे ही बैठूंगा, क्या कर लेगा। तो इस तरह की चीज़ें जिसको हल्का सा भी टच हो गया तो एकदम वो बोलते हैं ना, बस फटने के लिए तैयार है कि बम था, हल्की से चिंगारी दी और ये हमेशा फटने के लिए रेडी रहते हैं। तो ऐसे लोग जो भयंकर क्रोधी है, छोटी छोटी बात पे, चाय बन गई तो गुस्सा, चाय नहीं बनी तो गुस्सा, टाइम पे पहुंचे तो गुस्सा, जिनको ऑल गुस्सा करना होता है इसलिए बहाने ढूंढते हैं। ऐसे नहीं कि वो फैक्टर है उसके कारण वो गुस्सा कर रहे हैं, उनको गुस्सा करना है इसलिए वो चीज़ें ढूंढ लेते हैं कि अरे मुझे गुस्सा नहीं आता बट इस चीज़ से गुस्सा हो रहा है, उस चीज़ से गुस्सा हो रहा है, ऐसा होने पे गुस्सा हो रहा है। तो क्रोध हो, जिनको भयंकर लेवल का एंगर, भयंकर लेवल का क्रोध है, हमेशा ऑल द टाइम चिड़चिड़े रहते हैं, वो पित्तज उन्माद के लक्षण है। फिर एक और लक्षण उसमें बोला है जो पित्त के कारण या दिमाग की गर्मी के कारण जो मानसिक रोग होता है, कि उसमें बहुत ज़्यादा एग्रेसिव होना या मारने के लिए दौड़ना, कि बस किसी ने कुछ बोल दिया और डंडा उठा लिया, जो पत्थर वत्थर था वही उठा के आज तो फोड़ दूंगा, फाड़ दूंगा, आग लगा दूंगा, अंग भंग कर दूंगा, भस्मीभूतस्य कर दूंगा। ऐसे लोग की मतलब बस उसको कुछ मिल जाए और वो एकदम फोड़ने फाड़ने के लिए तैयार रहते हैं, या सच में फिजिकल वायलेंट करते हैं कि गुस्सा आता है और मारने लगते हैं, मोबाइल पटक देते हैं, मोबाइल फेंक देते हैं, कुछ घर का सामान तोड़ देते हैं।
इस तरह की अगर एक्टिविटी हो गई है तो वो है पित्त के कारण होने वाले मानसिक रोग के लक्षण के कारण। और ऐसे लोगों में एक और चीज़ देखी जाएगी कि उनको जैसे ही हीट आएगा ना, हीट का भयंकर इंटॉलरेंस रहेगा। धूप में अगर जाने की बात करो तो एकदम चिढ़ जाएंगे, कोई गर्म चीज़ अगर खा ली तो और ज़्यादा उनकी तकलीफ बढ़ जाएगी। ऑल द टाइम उनको एसी चाहिए रहेगी, पंखा चाहिए रहेगा, ठंडा मौसम से उनको अच्छा लगेगा। ये ज़्यादा एग्रेसिव मतलब ज़्यादा हो जाए तो कपड़े वपड़े फाड़ के एकदम फेंक देंगे, इस तरह की, या बॉडी उनकी पीली होने लग जाएगी। ये सारे लक्षण बोले हैं पित्त के कारण। तो होते क्या है, सिंपल सा कारण है, जो भी पित्त डोमिनेंट चीज़ें खाते हैं कि बार बार नमक बहुत पसंद है, खाने के ऊपर नमक डालकर खाना, बहुत ज़्यादा तीखा तला मिर्ची, महाराष्ट्र में ठेचा जैसा एक आइटम होता है मिर्ची का, या जिनको मैं मिर्ची की चटनी खानी है, लहसुन का अचार खाना है, चाइनीज़ जो है उसके अंदर सेजवान का एकदम तीखा चटनी चाहिए, अंग अंग फड़का एकदम, मतलब मुंह से लेके पिछवाड़े तक जब तक चीज़ें जल ना जाए मज़ा नहीं आता। तो बहुत ज़्यादा नमक, बहुत ज़्यादा खट्टा, बहुत ज़्यादा तीखा, ये चीज़ें खा खा के जो पित्त है वो मन है, मन के ऊपर इम्पैक्ट करता है और ये सारी चीज़ें होती है। या जिनको हम बोलते हैं ना कि इसका दिमाग ऑल द टाइम गर्म ही रहता है, ये शांति नहीं होता, बस फटने की कगार पे है। या फिर जो पित्त प्रकृति के लोग हों उनको इस तरह के मानसिक तकलीफें ज़्यादा होती है। इसका इलाज क्या है? तो इसका सबसे बेस्ट इलाज है विरेचन कर्म। विरेचन कर्म अर्थात पंचकर्म में आयुर्वेद में पाँच, चार पाँच दिन घी पिलाते हैं, एक दो दिन मालिश करते हैं और फिर विरेचन कराते हैं, जिसमें 20 बार, 25 बार, 30 बार, कई बार 35-35 बार तक लूज मोशंस होते हैं। इसमें किया क्या जाता है, इसमें केवल हम पेट साफ नहीं कर रहे हैं, हम क्या करते हैं, पूरे शरीर के पित्त को खींच के पेट में लाते हैं और उसको पूरा फ्लश आउट कर देते हैं। तो इतना सारा पित्त अगर आपने एक साथ ही क्लियर किया तो जो पित्त की गर्मी के कारण वो आदमी बेचैन था, जैसे गरम तवा है, गरम तवे पे कैसे पानी डाल देते तो एकदम ऐसे उछलने लगता है, सेम इस आदमी का मन होता है जो पित्त वाला होता है कि इतना ज़्यादा अंदर से गर्म है कि कोई भी चीज़ वहाँ टिक नहीं पा रही। जब उसकी आप हीट कम कर देंगे वो अपने आप शांत होना चालू हो जाएगा। तो ये आप नज़दीकी आयुर्वेदिक सेंटर या पंचकर्म का जो क्लिनिक हॉस्पिटल होगा वहाँ जाकर कराना चाहिए। इलाज नंबर दो, घी इसमें बहुत अल्टीमेट काम करता है। सादा घी भी, मेडिकेटेड घी भी। क्यों? क्योंकि घी बाय नेचर पित्त को कंट्रोल करने वाली दुनिया में जितनी भी दवाइयाँ हैं उसमें सर्वश्रेष्ठ बोला है। तो क्लीनिंग में विरेचन को सर्वश्रेष्ठ बोला है, मतलब लूज मोशन करके पित्त को निकालने को सबसे बेस्ट आयुर्वेद में बोला है, और पित्त को कंट्रोल करने में, दबाने में घी को सर्वश्रेष्ठ बोला है। घी बाय नेचर ठंडा होता है। सस्तम धी स्मृति मेधा, ऐसे करके अष्टांग हृदय में ही सूत्र स्थान में घी की प्रॉपर्टी बताते हुए उन्होंने श्लोक बोला है कि जो दिमाग है कोई भी चीज़ को समझना, समझ के उसको याद कर लेना और फिर दोबारा काम करने पर फिर से याद मतलब रिकॉल करना, स्मृति जैसी जो चीज़ें हैं ये सब का सब घी में है। मॉडर्न साइंस भी बोलता है जो आपका ब्रेन और बॉडी है उसके बीच में ब्लड ब्रेन बैरियर होता है, और उसको क्रॉस करने की जो पावर है वो लिपिड्स में होती है। लिपिड्स मतलब चिकने आइटम, और सारे चिकने आइटम में आयुर्वेद बोलता है, चिकने आइटम को संस्कृत में स्नेह बोलते हैं। तो जितने भी चिकने आइटम है उसमें घृत सर्वश्रेष्ठ है, ऐसे आयुर्वेद का बोलना है। इसलिए ऐसे व्यक्ति को जिसको बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है उसके खाने में घी जरूर इंट्रोड्यूस कीजिए। सरसों का तेल, तिल का तेल, सूरजमुखी तेल, ऐसे कोई भी तेल खा रहे हैं तो आप देखोगे वो व्यक्ति वो और क्रोधी रहेगा। तो चाहे आपको गाय का घी मिले, भैंस का घी मिले या फिर बकरी का घी मिले, उनका जो खाना बनना चाहिए वो घी में बनना चाहिए, जिससे कि उनका मन शांत होने में मदद मिलेगा। बहुत सारे मेडिकेटेड घृत मिलते हैं, जैसे कि ब्राह्मी घृत मिलता है तो वो खाने के साथ एक चम्मच उनको दे सकते हैं, या तिक्त घृत मिलता है, महातिक्त घृत मिलता है, कल्याण घृत, ऐसे आइटम जो मिलते हैं वो एक चम्मच खाने के लिए यूज़ कर सकते हैं। फिर जो आपके घर पे मक्खन निकलता है, मतलब जो दही होता है, दही को जब आप ऐसे ऐसे मथते हो, मथने के बाद या चर्निंग करने के बाद जो वहाँ पर घी का जो मक्खन निकलता है, जिसको महाराष्ट्र में लोणी बोलते हैं, वो जो मक्खन है वो अगर मिश्री मिलाकर देते हैं तो वो भी बहुत अच्छे से मन को शांत करने में मदद करता है। कुछ औषधियाँ हैं जिसका आप डेली यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि कुष्मांड। कुष्मांड जिसको कि पम्पकिन या एशगार्ड ऐसे भी बहुत सारे लोग बोलते हैं, तो वो जो बाहर से हरे कलर का होता है, अंदर से वाइट होता है, महाराष्ट्र में जिसको हम भोपला बोलते हैं, कई लोग कद्दू, कोहड़ा, ऐसे बहुत सारे अलग-अलग नाम हैं, पर हम उस वाले की बात कर रहे हैं जो बाहर से हरा होता है और अंदर से वाइट होता है। ठीक, पूजा पाठ में, दिवाली में वो सब कई बार बलि चढ़ाने के लिए उसको यूज़ करते हैं। तो उसके नाम में ही कु उष्म, कु मतलब जो कम करता है, किसको, ऊष्मा को। तो ये बहुत ठंडा होता है नेचर में, हीट जो है उसको बहुत अच्छे से कम करता है। तो इसकी आप सब्जी बनाकर दे सकते हैं या इसका जूस निकाल के 100 से 150 एम एल 3 से 5 या 7 दिन ही देना चाहिए, क्योंकि ये बहुत ठंडा होता है, कई बार सर्दी कफ अगर होने लगे तो बंद करना चाहिए। या फिर इसकी सब्जी बनाकर खाने के लिए दे सकते हैं। इसी का एक टॉनिक मिलता है कुष्मांड रसायन करके या कुष्मांड अवलेह, वो एक चम्मच खाने के लिए यूज़ कर सकते हैं। मेडिसिन में शतावरी जैसी जो औषधियाँ हैं जो कि ठंडी होती है, स्टेबल अर्थ ज़मीन के नीचे होती है, मन को शांत करने का काम करती हैं, तो वो आधा चम्मच से एक चम्मच शतावरी पाउडर खाने के लिए यूज़ करते हैं। सेम ही की सेम प्रॉपर्टी यष्टि मधु की है, जो कि पित्त को कंट्रोल करती है, ठंडी है, दिमाग पे काम करती है। पित्त के कारण देखो जो गुस्सा करने वाले लोग होंगे उनके बाल भी जाते हैं और फेस एकदम उनका तना हुआ सा रहता है, एकदम ऐसे चिड़े हुए से रहते हैं कि कोई चीज़ की उनकी फेस पे चिढ़ है, वो कभी आपको रिलैक्स नहीं दिखेंगे, ऐसे मन से ना ऐसे चिड़ा हुआ उनको फील होगा। तो ये यष्टि मधु, शतावरी, इस तरह के अगर आप औषधियाँ घी में मिलाकर खाने देते हैं तो उनका मन शांत होगा। नाक में डालने के लिए जो आपको ब्राह्मी घृत बोला है वो दो दो ड्रॉप डाल सकते हैं या नॉर्मल घी डाल सकते हैं। पैर के तलवे पे इन घी घी को लगा सकते हैं जिससे मन शांत होता है। या आयुर्वेद में शिरोधारा नाम का ट्रीटमेंट होता है जिसमें जटामांसी तेल या फिर ब्राह्मी तेल, इस तरह के जो ठंडे तेल मिलते हैं उन पेशेंट्स को लिटाकर एक घंटे के आसपास अगर धारा करते हैं तो उससे उनका मन शांत होता है। वो चिड़े क्यों हुए हैं? वो बाय नेचर चिड़े चिड़चिड़े व्यक्ति नहीं है, उनके शरीर में खान पान या कोई भी कारण से क्या हुआ है, पित्त बढ़ गया है। पित्त इतना ज़्यादा बढ़ गया है कि जैसे गर्म तवा होता है इस लेवल का हो गया है, और गर्म तवे पे आप पानी या कुछ भी डालो तो कैसे ऐसे होने लगता है, वैसा उनका नेचर हो गया है। तो अगर आप पित्त को शांत कर देंगे तो मन भी उनका शांत हो जाएगा। और जो गुस्सा कर रहे हैं, हट फुट वुट कर रहे हैं या बहुत क्रोधी होते हैं कि गाड़ी को थोड़ा सा टच हुआ तो आज तो मैं गदर पार्ट थ्री कर डालूंगा, ऐसी जो एक्टिविटी है वो उनके शांत होने में मदद मिलेगी। तो इसमें आप पंचकर्म की और आयुर्वेद की बिंदास मदद ले सकते हैं, इससे बहुत अच्छा फ़ायदा देखने मिलता है। घर पे जो नशे मालिश वालिश ये वाली चीज़ें हैं कर सकते हैं। बॉडी पे लगाने के लिए चंदन का अगर पाउडर मिलता है वो लगा सकते हैं, वो बहुत अच्छा है। चंदन नहीं भी मिलता है तो जो बेल के पत्ते होते हैं, बेल के पत्ते अगर खाने में इंट्रोड्यूस करते हैं वो बहुत अच्छा है, ठीक। तो इस तरह के सारे आइटम आप कर सकते हैं। और पित्त वालों का देखो जो ब्रेन है ना वो बहुत ज़्यादा शार्प होता है, क्योंकि पित्त है तो वो एकदम उष्ण तीक्ष्ण एकदम शार्प माइंडेड होते हैं। तो ऐसे लोगों को जो भी चीज़ें डल करती हैं, मंद करती हैं, वो करनी चाहिए। जैसे कि छोटे छोटे जो चिल्लर होते हैं, पित्त का ट्रीटमेंट भी यही बोला है, जो तोतला बोलने वाले जो चिल्लर होते हैं, जैसे मैंने वीडियो के शुरू में बोला था पादल होते होते, तो इस टाइप की जो चिल्लर पार्टीज़ हैं उनके साथ रहना, या जहाँ पे पानी का फव्वारा वव्वारा है, हरियाली है, ऐसी चीज़ें जो उनकी इंटेंसिटी जो बहुत ज़्यादा हीट है, बहुत ज़्यादा फास्ट एग्रेसिव, बहुत ज़्यादा डीप जाके काम करने की उनकी जो आदत है, उसको शांत करने में, उसको काम डाउन करने में मदद करे, वो चीज़ें वो करेंगे तो उनको ज़्यादा अच्छे से फ़ायदा होगा। चाय, कॉफ़ी, दारू, नॉनवेज, मसाला ये थोड़ा सा अवॉइड करेंगे तो ज़्यादा बेस्ट रहेगा। ये था पित्त जुर्मात के बारे में। आप ऐसे और कौन से वीडियोस देखना चाहते हैं कमेंट करके ज़रूर बताएं। तब तक के लिए स्वस्थ रहें, मस्त रहें।